नमस्कार, welcome to Exserviceman India YouTube channel. आप सबको Exserviceman India YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। exserviceman को जो Pension मिलता है वो exserviceman जब तक सर्वाइव कर रहे हैं तब तक। exserviceman गुजर जाने के बाद उनका जो नेक्स्ट ऑफ किन है उनको Family Pension मिलता है। पर क्या आप जानते हैं कि किन को कौन कौन Family Pension के लिए ऑथराइज्ड है और क्या क्राइटेरिया है? हमारे बाद मोस्टली जो हमारे जो मैरिड है वाइफ को Pension मिलता है, पर वाइफ का बाद किसको मिलेगा क्या आप जानते हैं? इसका जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कल क्या होगा कोई नहीं जानता है। आज मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपके सामने आया हूँ, कल आ पाऊँगा, बात कर पाऊँगा, कोई नहीं जानता है। तो इसलिए जानकारी रखना कोई ख़राब चीज़ तो है ही नहीं। तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि Family Pension के लिए हकदार कौन-कौन है, Family Pension के लिए कौन-कौन हकदार है और कितने टाइप का Family Pension आपको मिल सकता है। दूसरा, एक नहीं दो Family Pension भी मिलता है। यस, इस वीडियो में खास करके उस चीज़ का हम डिस्कस करेंगे कि ऐसे कौन सा सिचुएशन है जहां पे आपको दो Family Pension मिल सकता है, आपका फैमिली मेंबर्स को दो Family Pension मिल सकता है। पर मेन वीडियो में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो दोस्तों देखिए, ये जो भी चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसका जो अथॉरिटी है पहले मैं बता देता हूँ। दो जगह में ये सारी चीज़ें, इसका जो कानूनी जो प्रोविजन है ये सब लिखा हुआ है। फर्स्टली क्या है, Pension Regulation for the Army 2008 part 1। ध्यान से सुनिएगा, Pension Regulations for the Army 2008 part 1, इसका जो रिलेवेंट पोर्शन है pension related, family pension related, वहाँ ये सारी चीज़ें बताया गया। नंबर 1। नंबर 2, Pension का रिलेटेड जो भी Circulars, ऑर्डर्स, गवर्नमेंट ऑर्डर्स जारी होता है वो आपको मिलता है director of exserviceman welfare, directorate of exserviceman welfare, DESW का एक वेबसाइट है जो कि आप खुद भी गूगल में जाके सर्च कर सकते हैं, W W W dot D E S W dot G O V dot in, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मिल जाएगा। सबसे पहले बता देते हैं कि Family Pension के लिए कौन-कौन ऑथोराइज है। exserviceman जब तक सर्वाइव कर रहे हैं तब तक वो खुद Pension लेते हैं।
या फिर कई ऐसी दुखद घटना हो जाता है कि सर्विस करते हुए जो सोल्जर को वीर गति प्राप्त हो जाता है तो उनका जो विडो को या फिर अनमैरिड है तो फादर मदर को भी Pension मिलता है, Family Pension मिलता है। पर जो ये एक जनरेशन हो गया, नेक्स्ट जनरेशन में किसको मिलेगा? इनको गुजार जाने के बाद चाहे विडो हो या फिर फादर मदर हो, इनके बाद और किसको मिल सकता है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। अभी 2009 में जाके बहुत सारे चेंजेस आया हुआ है, जो सिक्स सी पी सी का बाद बहुत सारे चेंजेस आया हुआ है ये Family Pension में। एक तो सबसे पहले बता देते हैं कि dual family pension कब मिलता है। देखिए, आप जो फौज में सर्विस किया इसकी वजह से आपका फैमिली को तो Family Pension मिलता है। Exservicemen का जो फैमिली है, Exservicemen गुजर जाने के बाद उनका फैमिली को एक Pension मिलता है, कहाँ से? डिफेंस अथॉरिटी से। दूसरा क्या है, अगर आप, अगर Exservicemen रीएम्प्लॉयड था तो उनका जो सेकंड करियर है वहाँ अगर पेंशनेबल सर्विस था उनका, Family Pension ऑथोराइज, Pension ऑथोराइज है, मान लीजिए वो अगर फ्रेशर होता तो अगर उनको Pension ऑथोराइज होता, Family Pension ऑथोराइज होता, तो अब क्या है, रीएम्प्लॉयड Exservicemen का फैमिली को भी ऐसे ही एक Pension और ऑथोराइज है। ये पहले नहीं था, 2009 से पहले ये सिस्टम जो है नहीं था। उस समय क्या था, किसी भी एक जगह में मिल रहा था, ऑप्ट करना था, या तो आप फौज से ले लें या फिर सिविल से, किसी एक साइड से Family Pension ऑथोराइज था। पर बाद में बहुत सारे कोर्ट केसेस हुए, बहुत सारे अपील हुआ, इसके बाद बहुत सारे पिटिशन का बाद गवर्नमेंट ने ये मंजूरी दे दी है कि दोनों Family Pension मिल सकता है। तो इस पर जो भी करंट ऑर्डर्स है, जो मोडालिटीज़ है, और कई बार ऐसे होता है कि स्पेशल Family Pension मिलना होता है यहाँ पे, दूसरी जगह में कहीं ऑर्डिनरी Family Pension होता है, कहीं एनहांस रेट है, कहीं पे नॉन एनहांस रेट है। तो ये सारी चीज़ें के ऊपर जो orders and circulars time to time निकलता है उसका लिंक मैंने इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। दूसरा है कि Exservicemen का फैमिली वाइफ खास करके जब गुजर जाते हैं तो नेक्स्ट किसको Pension मिलेगा। देखिए ध्यान से सुनिएगा कि Family Pension के लिए जो ऑथराइज होते हैं वो ऑथराइजेशन जो लोगों को किया जाता है उनका क्राइटेरिया कुछ इस तरह है। फर्स्ट क्या है, फर्स्ट जो प्रायोरिटी है, फर्स्ट प्रायोरिटी होता है कि जो माइनर चिल्ड्रन है, यानी कि 18 इयर्स एंड बिलो जो चिल्ड्रन होता है वो है तो उनको मिलेगा। दूसरा, अगर अनमैरिड डॉटर है तो उनको मिलेगा। तीसरा, अगर डिसेबल्ड सन या डॉटर है उनको मिलेगा, पर मैरिड होने पर नहीं मिलेगा। मान लीजिए डिसेबल्ड डॉटर है बट वो मैरिड है, उस केस में नहीं मिलेगा, अनमैरिड होगा तो मिलेगा। दूसरा क्या है, विडो डॉटर है, विडो डॉटर को मिलेगा। और क्या है, डाइवोर्सी डॉटर है, उनको मिलेगा। नॉर्मली जो 25 ईयर्स से बिलो अगर अनमैरिड है तो लड़कों को मिलता है, ठीक है। 25 इयर्स अबाव हो गया, सन है तो उनको नहीं मिलेगा, ठीक है। अनमैरिड हो नहीं मिलेगा, मैरिड हो तो भी नहीं मिलेगा, 25 इयर्स एज क्रॉस हो गया तो। और क्या है कि 25 ईयर्स से नीचे भी अगर जो exservicemen का सन है वो कहीं एम्प्लॉयड है और जो criteria time to time fix किया जाता है, अभी का जैसे है कि 9000 से अगर ज़्यादा उनको उनका जो अर्निंग है वो है तो उनको pension नहीं मिलेगा, ठीक है। 25 इयर्स का बाद तो ऐसे ही ऑथोराइज नहीं है, ठीक है। तो ये सारे जो है प्रोविज़न है, ये सभी प्रोविज़न का जो टाइम टू टाइम जो चेंजेस है वो आपको इस वेबसाइट से मिलेगा DSW का, वहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। दूसरा जो pension regulations for the army 2008 part 1, उसका भी लिंक दिया हुआ है इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ भी क्लिक करके आप ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं डिटेल में। सो दोस्तों, उम्मीद है कि जो थोड़ा सा जानकारी मैं आपको दे पाया हूँ, ये अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर आप इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।